हाँ जी, तो अब आपके साथ में हम स्टार्ट करने जा रहे हैं यूनिट वन, जिसमें आपको हम CENTRAL PROBLEM और आपका PPC curve, production possibility curve के बारे में समझेंगे। एग्जाम के पर्सपेक्टिव से बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और आप अपने सामने अपने स्क्रीन पर फर्स्ट क्वेश्चन आप यही देख रहे हैं कि what is meant by scarcity and ये किस तरीके से इकोनॉमिक प्रॉब्लम को रेज करता है, इससे किस तरीके से इकोनॉमिक प्रॉब्लम बढ़ जाती है। बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो आपके माइंड में इस क्वेश्चन के आंसर को लेने से पहले कुछ सवाल आए होंगे। सबसे पहला कि सर scarcity किसे कहते हैं और दूसरा इकोनॉमिक प्रॉब्लम किसे कहते हैं। जब तक आपको ये दो टर्म्स क्लियर नहीं है तब तक आप ये नहीं समझ पाओगे कि scarcity की वजह से हम इकोनॉमिक प्रॉब्लम किस तरीके से रेज होती है। तो चलिए पहले हम scarcity के बारे में समझते हैं, जिसको हम बेसिकली, अ, इसको एक आसान सी भाषा में अगर आप देखोगे तो इसको हम लिमिटेड भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको हम? scarcity को लिमिटेड। ऐसी कोई भी गुड्स, ऐसी कुछ भी, कोई भी गुड्स जिसकी डिमांड सप्लाई से ज्यादा हो, सप्लाई कम हो, वो चीजें क्या होती हैं? वो लिमिटेड होती हैं, वो स्केयर होती हैं। आप कोई भी चीज देख लीजिए जिसके जितनी डिमांड है उससे कम वो अवेलेबल है, उसको हम स्केयर बोलते हैं। और अनलिमिटेड वो चीजें होती हैं, ये तो आपके पास में लिमिटेड होगी, scarcity होगी आपके पास में ये, इसको हम क्या बोलेंगे, जो है scarcity. ठीक है जी, तो ये सिचुएशन आपके पास में scarcity हो गया। और एक सिचुएशन आपके पास में अनलिमिटेड होता है जिसमें कि आपके पास में डिमांड ही कम रहता है सप्लाई से, सप्लाई ही ज्यादा रहती है। वो चीज जो अनलिमिटेड है उस वो scarcity का अपोजिट हो गया। कैसे? जैसे कि हवा, जितनी डिमांड है हमें इसकी उससे ज्यादा अवेलेबल है। ठीक है, ये चीजें क्या है, ये अनलिमिटेड है। आपने ये चीज ऑब्जर्व किया होगा कि जो चीजें अनलिमिटेड होती हैं वो चीजें फ्री में अवेलेबल हो जाती हैं आपको। जैसे हवा, कोई हवा आपको नहीं बेच सकता है कि आपको पन्नी में हवा कवर कर करके और बोले भैया दो रुपए की हवा ले लो, नहीं, आप क्यों लोगे उससे, आपके पास में भी है वो। तो जो चीज अनलिमिटेड होती है वो ऑलरेडी सब तक पहुँची हुई होती है, हर किसी के पास होती है, तो कोई उसको किसी और से क्यों लेगा और लेने के बदले में कुछ पे क्यों करेगा। तो जो चीजें अनलिमिटेड में होंगी वो आपको जनरली आपको फ्री में अवेलेबल होंगी, उसकी कोई कीमत नहीं चुकानी पड़ती है। लेकिन जो चीज स्केयर है, उसके स्केयर का मतलब क्या है कि डिमांड हमारे पास जितनी है उस सबको अवेलेबल नहीं हो पाएगी क्योंकि वो लिमिटेड है। तो उसको किनको अवेलेबल हो पाए, किन तक वो सामान पहुँच पाए, ये तो वहीं तक पहुँच पाएगी जो उसके बदले में कुछ पे कर पाए, कुछ कीमत इसकी चुका पाए।
कुछ अदायगी कर सके, तो अपने आप ऑटोमेटिक उसकी अपनी एक वैल्यू, एक इंपॉर्टेंस डेवलप हो गई, और उसी को हम क्या बोलते हैं, scarcity. तो आपको बेसिक सिंपल सा आपको डिफरेंस कैसे पता लग जाएगा, जिस जो बिल्कुल फ्री में सबके लिए अवेलेबल है, जो बिल्कुल बिकता और खरीदा नहीं जाता है, वो अनलिमिटेड होता है। और उसकी उस केस में आप क्या देखोगे कि उसकी डिमांड से ज़्यादा सप्लाई ही रहती है। और वो केस जहां पर कि स्केयर है, जिसकी डिमांड ज़्यादा सप्लाई कम है, तो वो किन लोगों तक पहुंचे, वो, वो उन लोगों तक पहुंचेगा जो इसकी कीमत चुकाएगा, जो उसकी वैल्यू अदायगी करेगा। तो उन चीज़ों की जो है प्राइस होती है। तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा scarcity में कि इसके जो अपनी एक प्राइस है, ये प्राइस आपका होगा। और यहाँ पर आप अनलिमिटेड की बात करूं तो यहाँ पर प्राइस आपको देखने को नहीं मिलेगा। क्लियर है? अब ये तो हमारे पास में scarcity हो गया, ठीक है। अब मैं आगे बात करता हूं यहाँ पर, देखिए बिल्कुल बेसिक से बताता चल रहा हूं, जो क्वेश्चंस एग्जाम में आने वो अलग टाइप के होंगे, उस पर भी हम पहुंचेंगे, लेकिन पहले आप बेसिक चीजों को समझते हुए आप आगे बढ़िए। अब मैं बात करता हूं हमारे रिसोर्स की। तो अब आप समझ, इकोनॉमी प्रॉब्लम तक मैं आपको लेकर के जाऊंगा पहले, लेकिन धीरे धीरे समझेंगे ना। पहले आप रिसोर्स के बारे में समझिए, रिसोर्स किसे कहते हैं। तो आप जो अपने सामने इमेजेस देख पा रहे हैं, जो पिक्चर आप देख पा रहे हैं, ये पिक्चर आपके रिसोर्सेज हैं। ये आपके, ये पिक्चर कौन से हैं आपके, ये पिक्चर आपके पास में रिसोर्सेज की पिक्चर है। रिसोर्सेज बेसिकली रिसोर्सेज को चार कैटेगरी में डिवाइड किया गया है। चार कैटेगरी रिसोर्सेज के कौन कौन से हैं? एक आपके पास में है लैंड, और एक रिसोर्स आपके पास में है, पहले मैं लैंड के ऊपर बात कर देता हूं। देखिए जो लैंड है, जमीन है, किसी भी, पहले रिसोर्स क्या होता है वो सवाल आपके दिमाग में आया। तो किसी भी चीज का आप जब प्रोडक्शन करते हैं, किसी भी कमोडिटी को आप प्रोड्यूस करते हैं, तो उसके प्रोडक्शन में जो चीजें आपको हेल्प करती हैं वो सारी की सारी चीज आपके रिसोर्स हो जाती हैं, जिनकी हेल्प से आप प्रोडक्शन करते हो। तो जो आप अपने सामने अपने स्क्रीन पर देख पा रहे हो ये क्या है, ये आपके रिसोर्स हैं, ठीक है जी। अब रिसोर्सेज, पूरे रिसोर्सेज को चार कैटेगरी में डिवाइड करा है। एक लैंड, अगर आप लैंड देखेंगे तो पहले मेरी बात बताइए, लैंड लिमिटेड है या अनलिमिटेड है? तो आप कहेंगे सर ये लैंड बिल्कुल ही लिमिटेड है। क्लियर है? क्योंकि इसको आप बढ़ा तो नहीं सकते हो ना, या फिर अगर ये अनलिमिटेड होता तो ये आपको फ्री में ही अवेलेबल हो जाता, पर जमीन की कीमत होती है ना, तो ये क्या है, एक लिमिटेड है। तो लैंड आपके पास में एक रिसोर्स हो गया, लिमिटेड हो गया। आपके पास में लेबर।
लेबर बताइए लिमिटेड है या अनलिमिटेड है? आपको सर लेबर अनलिमिटेड है। सर अनलिमिटेड है तो फिर दो चार नौकर घर में रख सकते हैं क्योंकि फ्री में अवेलेबल हो जाएगा आपको। बिल्कुल नहीं, अनलिमिटेड नहीं होता है। ये क्या होता है? लिमिटेड होता है, scarcity इसकी भी है। लेबर भी लिमिटेड है। लेबर मतलब कोई भी जो कि आपका कोई मजदूरी कर रहा है या कोई सामान को उठा रहा है या कोई मैनेजमेंट का काम कर रहा है, कोई भी कोई इंजीनियर हो, सबको एज अ लेबर की कैटेगरी में डाला गया है। और एक होता है हमारे पास में कैपिटल। ये बताइए ये लिमिटेड होता है अनलिमिटेड होता है? ये भी क्या होता है? लिमिटेड होता है, ठीक है। अच्छा, एक आपका एंटरप्रेन्योर आना था यहाँ पर, कोई बात नहीं, हम ले लेते हैं एंटरप्रेन्योर को। बस थोड़ा सा समय दीजिए और आपका एंटरप्रेन्योर आपके सामने हाजिर है। ये एंटरप्रेन्योर जी आ जाइए, ये जी आ गए एंटरप्रेन्योर आपके, ठीक है। एक कौन हो गया आपका? एक आपका हो गया कौन? एंटरप्रेन्योर। हाँ जी, तो एक आपके पास में आ गया कौन? एंटरप्रेन्योर। तो एंटरप्रेन्योर कौन होता है? जो कि जोखिम उठाता है, जो रिस्क लेता है बिजनेस को करने के लिए, उसे हम एज अ एंटरप्रेन्योर कहते हैं। और ये भी हमारे पास में क्या है, एज अ एक रिसोर्स है जिसकी हेल्प से प्रोडक्शन हो पाता है। अगर कोई एंटरप्रेन्योर सबसे पहले आता है और वो रिस्क उठाता है कि मैं बिजनेस करूंगा, वो जब ऐसा प्लान करता है उसके बाद ही क्या होता है, उसके बाद जो है वो लैंड का वो लैंड का बंदोबस्त करता है, लेबर करता है, कैपिटल करता है और एज अ खुद वो एज अ एंटरप्रेन्योर काम करता है। और इन्हीं सब चीज़ों को मिला करके किसी भी चीज़ का प्रोडक्शन होता है। इवन अगर एक किसान खेती भी कर रहा है तो जो उसके अंदर जो रिस्क को अफोर्ड करने की जो कैपेसिटी है वो रिस्क ले तो रहा है। अगर बारिश ज़्यादा आ गई तो भी फसल बर्बाद है, बारिश नहीं आई तो भी फसल बर्बाद है, तो रिस्क ले तो रहा है, तो उसके अंदर जो साहस है वो क्या है, वो एक एज अ एंटरप्रेन्योर है। और जो वो उस खेत में काम कर रहा है एज अ लेबर काम कर रहा है, वो उसमें जो इन्वेस्ट कर रहा है, जो उसके बीज में जो फर्टिलाइजर पैसा लगा रहा है एज अ कैपिटल इन्वेस्ट कर रहा है, और जो जमीन का इस्तेमाल कर रहा है वो एज अ लैंड यूज कर रहा है। इवन खेती में भी इन चारों चीज़ों का प्रोडक्शन आपका हो रहा है। मैं आपको पढ़ा रहा हूं, यहां पर भी आप देखेंगे इन चारों रिसोर्स का यूज हो रहा है। एज अ एंटरप्रेन्योर मैं आपके सामने हूं, और एज अ जो है आप जहां पर भी मैं पढ़ा रहा हूं, जहां पर स्टूडियो है वो एज अ लैंड यूज कर रहा हूं मैं। इस पहले यहां पर इन्वेस्ट करा तो इसमें कैपिटल का यूज हुआ, ठीक है। तो अब मैं आपके सामने मेहनत करता हुआ भी नजर आ रहा हूं, तो एज अ लेबर भी नजर आ रहा हूं। तो किसी भी चीज का आप प्रोडक्शन करेंगे तो आपको ये चार रिसोर्स लगेंगे, और चारों के चारों रिसोर्स क्या होते हैं, चारों के चारों रिसोर्स जो हैं, ये चारों रिसोर्स आपके एक लिमिटेड रिसोर्सेज होंगे। चार रिसोर्सेज कैसे होंगे? लिमिटेड होंगे, ये चारों के चारों।
ठीक है जी, ये चारों रिसोर्सेज अगर आप देखते हैं तो चारों आपको कैसे मिलेंगे, आपको स्केयर मिलेंगे। इन चारों की scarcity रहती है, चारों रिसोर्सेज आपको लिमिटेड मिलेंगे, scarcity इन चारों की रहेंगी। अब आप खुद मुझे एक बात बता दो, जो लोगों की वांट्स है, जो लोगों की इच्छाएँ हैं, आपकी ही इच्छा या मेरी इच्छा, वो क्या है? वांट्स अनलिमिटेड है। अब एक बात बता दो, जैसे कि अगर कोई पहले सोचता है कि उसके पास में एक घर आ जाए, जब एक घर आ जाता तो सोचता है इससे बड़ा घर आ जाए, वो बड़ा घर आ जाता है सोचता है स्विमिंग पूल वाला एक बंगला मिल जाए, तो एक गाड़ी है, सोचता है पहले एक स्कूटी आ जाए, देन उसका ये बाइक, फिर उसका ये कार, फिर वो कार। मतलब हमारे वांट्स जो है वो लिमिटेड नहीं है, हमारी वांट्स अनलिमिटेड है। अब मुझे एक सवाल का आप जवाब दीजिए, आप सौ रुपये लेकर के मार्केट गए, आप पे रिसोर्स सौ रुपये है, उससे पाँच सौ रुपये की क्या सब्जी खरीद सकते हो? बिल्कुल नहीं खरीद सकते हो। तो आप मुझे बताइए कि जो चीज जिससे प्रोडक्शन होगा वो रिसोर्स ही हमारे पास में लिमिटेड है। ऐसा नहीं है सिर्फ भारत के पास लिमिटेड है, ऑल ओवर वर्ल्ड में जितनी भी इकोनॉमी है सबके पास में रिसोर्स के ये चार जो है, यही चार रिसोर्सेज हैं, और सबके पास में चारों के चारों रिसोर्सेज क्या हैं, ये लिमिटेड है। अब बताइए इस लिमिटेड रिसोर्सेज से, क्योंकि किसी भी गुड्स एंड सर्विसेज का प्रोडक्शन होना है वो इन चार रिसोर्सेज से ही होना है, और ये रिसोर्सेज ही खुद लिमिटेड है, तो क्या अनलिमिटेड वांट्स को सेटिस्फाइड करने के लिए अनलिमिटेड गुड्स एंड सर्विसेज का प्रोडक्शन हो सकता है? बिल्कुल नहीं हो सकता है, क्योंकि लिमिटेड रिसोर्सेज से आप अनलिमिटेड गुड्स एंड सर्विसेज का प्रोडक्शन आप नहीं कर सकते हैं। क्लियर है जी? क्लियर है? तो यहां पर जी आप अनलिमिटेड रिसोर्सेज को आप जो है यहां पर लिमिटेड रिसोर्सेज आप unlimited goods and services produce नहीं कर सकते हो। तो जब आप, आप बताइए, अब हमारे पास में गुड्स एंड सर्विसेज क्या है? लिमिटेड है। तो जब गुड्स एंड सर्विसेज मेरे पास में लिमिटेड है तो हमारी वांट्स क्या है? अनलिमिटेड है। तो लिमिटेड गुड्स एंड सर्विसेज से अनलिमिटेड वांट्स को सेटिस्फाइड कर सकते हो? क्या सबकी सभी इच्छाएँ पूरी हो सकती हैं? बिल्कुल नहीं हो सकती हैं। क्लियर है? कुछ की कुछ इच्छाएँ पूरी हो जाएँगी, कुछ की कुछ इच्छाएँ अधूरी रह जाएँगी। क्लियर है? तो अब जैसे मेरे पास में ही एग्जाम्पल के लिए आप देखिएगा, एक छोटा सा एग्जाम्पल लेते हैं। मम्मी जी गई मार्केट, वो दो सौ रुपये लेकर के गई और उन्होंने प्लान कर रखा था कि वो वेजिटेबल भी लेंगे और वो जो है फ्रूट्स भी लेंगे। ठीक है? तो आप इस चीज को ऑब्जर्व कर, करेंगे कि अगर वो पैसा वेजिटेबल पर लगा देंगे, अब वो मार्केट में जाकर के ऐसे नहीं कुछ भी रैंडमली ले आएँगे, उनको सोचना पड़ता है मार्केट में जाकर के कि क्या लें क्या नहीं लें, वेजिटेबल में लें भी तो कौन से वेजिटेबल लें और फ्रूट में लें तो कौन सा फ्रूट लें। तो कहीं ना कहीं उनके सामने प्रॉब्लम ऑफ चॉइस है कि क्या लें क्या ना लें। ये प्रॉब्लम ऑफ चॉइस किस वजह से है उनके पास में? ये problem of choice limited resources की वजह से है। अगर उनके पास में अनलिमिटेड पैसा होता पैसे की कोई कमी नहीं होती, और फिर वो मार्केट में वो वेजिटेबल और फ्रूट्स लेने निकलते तो वो ये नहीं सोचते कि क्या ले क्या नहीं ले, वो सब कुछ जो है फ्रूट्स वगैरह सब कुछ वो ले लेते। लेकिन उनके सामने ये प्रॉब्लम है कि क्या लें और क्या ना लें, क्योंकि पैसा क्या है, रिसोर्स क्या है, लिमिटेड है। तो क्या समझ में आया, जब रिसोर्सेज लिमिटेड होता है तो फिर प्रॉब्लम ऑफ चॉइस क्रिएट हो जाती है। मेरे पास में लिमिटेड रिसोर्सेज है, ये इंडिविजुअल लेवल पर भी है, ये एक आपके पास में ग्रुप लेवल पर भी आपके पास में होता है, एक नेशनल लेवल पर भी होता है, आपका स्टेट लेवल पर भी होता है, एक गवर्नमेंट के पास में भी जो रिसोर्स है, जो बजट का पैसा आता है, जो टैक्स का पैसा जाता है, वो लिमिटेड रिसोर्स है उनके पास में भी। लैंड लिमिटेड है, लेबर लिमिटेड है, कैपिटल लिमिटेड है, एंटरप्रेन्योरशिप उनके पास में भी लिमिटेड है। आप एक बार बताइए, वो अपने लिमिटेड रिसोर्सेज से वो अनलिमिटेड वांट्स को तो सेटिस्फाइड नहीं कर सकते, तो वो भी बजट में तो सोचते हैं कहाँ स्कूल बनाए और कहाँ स्कूल ना बनाए, कहाँ हॉस्पिटल दे कहाँ हॉस्पिटल नहीं दे, नहीं तो वो तो एम्स सारे के सारे राज्य में बना दे, वो, वो सबके सब दिल्ली यूनिवर्सिटी वो हर स्टेट में जाकर के बना दे। तो गवर्नमेंट को भी प्लान करना पड़ जाता है क्योंकि रिसोर्सेज लिमिटेड है। तो रिसोर्सेज लिमिटेड होने की वजह से हमारे सामने प्रॉब्लम ऑफ चॉइस राइज हो जाती है। बिल्कुल आपको समझ में आ गया। ये जो प्रॉब्लम ऑफ चॉइस है ना डियर, ये जो प्रॉब्लम ऑफ चॉइस है, इस प्रॉब्लम ऑफ चॉइस को ही हम क्या बोलते हैं, प्रॉब्लम ऑफ चॉइस को ही हम इकोनॉमी प्रॉब्लम कहते हैं। अब आपको समझ में आया scarcity क्या होता है और इकोनॉमी प्रॉब्लम क्या होता है, ये बात आपको समझ में आई या नहीं आई? क्लियर है? इसी को हम क्या बोलते हैं, इकोनॉमी प्रॉब्लम, समझे? अब सवाल क्या है, explain the concept of scarcity, how does it, how does क्या है ये, it give rise to economic problems. Scarcity refer to the limitation of supply in relation to demand. It means क्या है कि डिमांड तो ज्यादा रहेगा पर सप्लाई कम रहेगी, समझे? It refer to the situation when wants exceed, मतलब डिमांड ज्यादा रहेगा, and available resources. As a result, goods are not readily available and society does not have enough resources to satisfy all the wants of its people. Scarcity is universal. ऐसा नहीं है सिर्फ भारत में है, ये पूरी दुनिया में है। एवरी इंडिविजुअल हो, चाहे कोई ऑर्गेनाइजेशन हो, चाहे कोई इकोनॉमी हो, face scarcity of resources. Scarcity in economics refer to when demand for a resources is greater than the supply of that resources. As resources are limited, scarcity result in consumers having to make decision on how best to locate our resources in order to satisfy the basic needs. तो कंज्यूमर को सोचना पड़ जाता है भैया जो रिसोर्सेज है इसको कहाँ पर और कैसे खर्च करें जिससे कि हम सभी वांट्स को सेटिस्फाइड नहीं कर सकते हैं, बट मैक्सिमम सेटिस्फेक्शन तो ले सकते हैं, मैक्सिमम वांट्स को तो सेटिस्फाइड कर सकते हैं। अगर आपके पास में अभी दो हज़ार रुपये दिवाली के कपड़े के पैसे घर से मिल जाए तो इसका मतलब ये नहीं कि आप ब्लेजर वगैरह सब कुछ आप सब कुछ बनाने में लग रहे हो। आपको सोचना पड़ेगा क्या लें और क्या ना लें। क्यों? क्योंकि आपके पास रिसोर्सेज क्या है, लिमिटेड है। तो हर कंज्यूमर के पास में रिसोर्सेज लिमिटेड होने की वजह से प्रॉब्लम ऑफ चॉइस इंक्रीज होती है। आप अपनी सारी इच्छाओं को तो पूरी नहीं कर सकते हो। पता लगे दो हज़ार में शेरवानी बनवा रहे हो और आप जो है कोट पैंट भी सिलवा रहे हो, टी शर्ट भी ले रहे हो, शर्ट और जींस भी ले रहे हो, नहीं पॉसिबल है। तो आप सोचोगे यार इसमें से वो चीज़ लिया जाए जो कि आपको मैक्सिमम सेटिस्फाइड कर सके। तो ये बात तो आपको समझ में आ गई, ठीक है ना। अब कह रहा है as we know human wants are unlimited. Human wants क्या है? Human wants are unlimited but the means to satisfy them are limited, therefore all our wants can not fulfilled. हमारी सारी इच्छाएं तो पूरी नहीं हो सकती है। In order to maximum satisfaction every consumer exercises choice as which goods should be consumed and what quantity. An economic problem is basically a problem of choice. समझ में आ गया जी आपको? अब ये problem of choice, the three main reason for existence of economic problem, तीन बड़े कारण है इसकी वजह से क्या होते हैं। आप आरबीआई के पास में किस चीज़ के लिमिटेड होने की बात कर रहे हैं? मनी। हाँ, उनके पास में मनी लिमिटेड होता है, वो भी अनलिमिटेड मनी को इशू नहीं कर सकते, ठीक है, लिमिटेड मनी होता है उनके पास। अगर वो आरबीआई अनलिमिटेड मनी को अगर वो इशू कर दे तो फिर ऐसे तो आपके मन में विचार ये भी आ रहा होगा देश में कोई गरीबी नहीं होना चाहिए, जब नोट छापने की मशीन है छाप छाप के बंडल मार दो। नहीं सर, ऐसा नहीं हो सकता है ना, इससे देश और गरीब हो जाएगा और, और, और पीछे हो जाएगा और पिछड़ जाएगा। कैसे पिछड़ जाएगा? मान लीजिए, तो फिर टॉपिक से हम थोड़ा हट जाएंगे, बाद में कभी चर्चा करेंगे इस बात के ऊपर। चलिए बात है तो चलिए चर्चा में निकला तो समझते हैं। वैल्यू डेफिसिट हो जाएगी रुपी की, उस scarcity राइज होगी। देखिएगा, अब मान लीजिए एक सौ तीस करोड़ की आबादी है और इसमें बहुत सारे परिवार हैं और इन सभी परिवार के घर के आगे जो है एक एक करोड़ रुपए का नोट का जो बंडल बना करके सरकार सबके घर के आगे हैप्पी दिवाली बोल करके रख के चला जाए। इस दिवाली के बाद क्या होगा? सबसे पहले मैं आप, आपको अगर बात करूं तो मैं शायद आपको पढ़ाने के लिए नहीं आऊँगा, भाई मेरे घर के आगे पैसा मिला। उसके बाद क्या होगा, जो आपके घर में जो लाइट आता है, जो काम करते हैं, जो इंजीनियर काम करते हैं, उसके घर में पैसा पहुंचा है, वो भी काम करने नहीं आए, वो लाइट भी गई घर से। जो पानी के लिए, जो पानी पाइपलाइन पे या इन सब चीज़ रिलेटेड जो काम करते हैं उनके घर भी पैसा पहुंचा हुआ है, वो पानी भी नहीं आया। किसान भी घर बैठ गया, अनाज भी नहीं आया, वो भी ये सोच के बैठा है किसी और से हम खरीद के खा लेंगे, हम सोच के बैठे किसी और से खरीद के खा लेंगे, लेकिन कोई भी प्रोडक्शन गुड्स एंड सर्विसेज कर ही नहीं रहा है। अब देश में पैसा ही पैसा है, लेकिन गुड्स एंड सर्विसेज जीरो हो गई, है ही नहीं गुड्स एंड सर्विसेज। आप बताओ जो पैसा बचा उसका आप क्या करोगे?
खाने के काम में आएगा, पीने के काम में आएगा, उड़ने के काम में आएगा, तो यूजलेस हो जाएगा, उस पैसे का कोई भी महत्व नहीं हो जाएगा। अब जो छोटी, अब जो कुछ कुछ छोटा मोटा गुड्स एंड सर्विसेज पड़ा हुआ होगा ना, अगर पूरे एक किलो आलू पड़ा हुआ है, बाकी है ही नहीं, किसान प्रोडक्शन बंद करना कर दिया, वही एक किलो आलू एक करोड़ में बिकेगा। अब सरकार ने आपको एक एक करोड़ रुपए दिए थे, अब एक करोड़ में एक किलो आलू ला रहे हो, बाकी तो आप प्यासे रहो, बाकी तो कुछ मिलना नहीं है आपको, समझे? तो आप बताओ, वो लोग अब गुड्स एंड सर्विसेज के अभाव में अपने जीवन बिताएँगे, बिना लाइट के, बिना पानी के, बिना भोजन के, बिना कपड़ों के? ऐसी स्थिति क्या होगी? ऐसी स्थिति उनके जीवन में स्ट्रगल पैदा करेगा। तो ये डेवलपमेंट ग्रोथ पे जाओगे या बैकवर्ड हो जाओगे? या बैकवर्ड हो जाओगे। इसलिए आरबीआई भी उतना ही पैसा छापेगी जितना कि गुड्स एंड सर्विसेज का प्रोडक्शन हो रहा है। इसलिए पहले गुड्स एंड सर्विसेज को बनाओ, कहीं जाके एक महीने काम करो, उसके बाद आप पैसा पाओ, ताकि उस पैसे से जब आप डिमांड करने जाओगे तो गुड्स एंड सर्विसेज आपको अवेलेबल होगा। समझे ये नहीं समझे? क्लियर है? और कहते हैं आरबीआई जितना गोल्ड होता है उसके बराबर वो उस पैसे को इशू करता है। क्यों? अगर हमारे देश में गुड्स एंड सर्विसेज नहीं है तो उस पैसे को, मतलब उस गोल्ड को रखवा करके विदेशों से भी इंपोर्ट हम कर सकते हैं, है ना? क्लियर है? ऐसे थोड़ी होता होगा कि हम अपने पैसे छाप करके विदेशों में जाए और इंपोर्ट करते रहें गुड्स सर्विसेज का। नहीं जी, बदले में तो हमें गोल्ड चुकाना पड़ेगा। क्लियर है? समझे? चलिए, वो बात एक अलग बात थी, बात लिमिटेड अनलिमिटेड की थी, तो ये बात भी समझना बहुत जरूरी था। हाँ जी, तो हमारे पास में इकोनॉमिक प्रॉब्लम किस वजह से आता है, ठीक है? तो इकोनॉमिक प्रॉब्लम के पीछे क्या रीजंस हैं? इकोनॉमिक प्रॉब्लम में से रीजन ये है scarcity ऑफ रिसोर्स। सबसे पहले हमारी जो रिसोर्सेज है लिमिटेड है, चाहे वो लैंड हो, लेबर हो, कैपिटल हो एंड एंटरप्रेन्योर हो, are limited in relation to their demand and economy, can not produce all what people want. It is the basic reason for existence of economic problem, all economics. दूसरा क्या है? अनलिमिटेड ह्यूमन वांट्स। एक तो चीजें लिमिटेड है, दूसरा क्या है? हमारी वांट्स भी क्या है? अनलिमिटेड है, ठीक है। Human wants are never ending, they can never be fully satisfied. As soon as one wants is satisfied, another new wants is emerge. Wants of the people are unlimited and keep on multiplying and cannot be satisfied due to limited resources. Human wants also जो है differ in priorities, वो अलग-अलग होता रहता है प्रायोरिटीज के according. All wants are not of equal intensity, सभी वांट्स की इक्वल इंटेंसिटी नहीं रहती है। ये बात समझ में आपको आई या नहीं आई, बताइए जरा। क्लियर है जी? Due to this reason, people allocate their resources in order to preferences of satisfied some their wants. Alternative use, अब आप देखिएगा लैंड है तो लैंड का क्या एक ही जगह पर यूज है।
अगर लैंड है तो इसका क्या एक ही जगह पर यूज़ है, सिर्फ एग्रीकल्चर में यूज़ आ रहा है ये नहीं, ये रहने के भी लिए इस्तेमाल में आता है, ये फैक्ट्री दो धंधे के लिए भी इस्तेमाल में आता है। तो ये इसके मल्टी, एक तो चीज़ें पहले से लिमिटेड है आपके, एक तो मैं आपको सौ रुपये ही दूँ मार्केट जाने के लिए, उसमें भी मैं आपको दस से बता दूँ कि दस चीज़ें लानी है, तो आपकी SCARCITY और बढ़ जाएगी, प्रॉब्लम ऑफ चॉइस और ज़्यादा क्रिएट हो जाएगी। तो हमारे पास में एक तो रिसोर्सेज क्या लिमिटेड है, उसके बाद क्या है ये, ये अल्टरनेटिव इसके यूजेस है। Resources are not only scarce but they can also be put to various uses, it make choice among the resources important. तो ये तीन कारण है, कौन कौन से? Scarcity of resources, unlimited human wants and alternative uses, जिसके वजह से इकोनॉमिक प्रॉब्लम रेज होती है। ये रीजन है। लेकिन मेरा सवाल क्या था कि SCARCITY इकोनॉमिक प्रॉब्लम को कैसे बढ़ाती है, तो ये समझ में आया आपको इकोनॉमिक प्रॉब्लम कैसे बढ़ाती है। Resources such as land, labour and capital are limited in relation to their demand and the economy cannot produce all that people require to satisfy themselves. This is why economic problem exists in an economy. Scarcity is universal, which is applicable to all individuals, institutions and the economy as a whole. ये समझ में आपको आ गया, क्लियर है? तो फर्स्ट क्वेश्चन का आपको आंसर मिला या नहीं मिला बताइए। फर्स्ट क्वेश्चन क्या था? Explain the concept of scarcity, how does it give rise to economic problem. अब मेरा अगला सवाल क्या है? अगला सवाल है SCARCITY की वजह से, इस SCARCITY की वजह से, लिमिटेड रिसोर्सेज की वजह से ही हमारे पास में क्या आ जाते हैं, बेसिकली तीन इकोनॉमिक प्रॉब्लम रेज हो जाती हैं, तीन आर्थिक समस्याएँ पैदा आ जाती हैं, और उसको एक मेनली प्रॉब्लम है वो, उसको हम क्या बोलते हैं, CENTRAL PROBLEM बोलते हैं। इसलिए क्वेश्चन क्या है, how many types of central problem of an economy. तीन CENTRAL PROBLEM हर इकोनॉमी फेस करती है। पहला है what to produce and how to produce and whom to produce. तो सबसे पहले हम समझेंगे किस चीज को, what to produce. भैया जब आपके पास में पैसा सीमित है ना, तो आप यही तो सोचोगे क्या लाएँ इससे, क्या लें क्या ना लें, what to produce, क्या प्रोडक्शन करें, उसके बाद सोचोगे कैसे बनाना है इस, कैसे प्रोडक्शन करना। अभी आपको हजार रुपये दे दिया जाए दिवाली का, सोचोगे क्या लाएँ, what to produce. उसके बाद सोच लिया जी ये लाना है, फिर सोचोगे कैसे लेकर के आए, मतलब कैसे इस चीज़ को अपने पास तक लाएँ, कैसे जाएँ। उसके बाद होम टू, किसके लिए लाएँ। तो तीन प्रॉब्लम होती है हर इकोनॉमी के पास में कि इकोनॉमी में what to produce, क्या प्रोडक्शन करें, ठीक है, how to produce, कैसे प्रोडक्शन करें, एंड होम टू प्रोड्यूस, किसके लिए प्रोडक्शन करें। ये तीन बेसिक CENTRAL PROBLEM है। तो पहला समझते हैं व्हाट टू प्रोड्यूस। बेसिकली आप सोचोगे सर प्रोडक्शन तो बहुत सारी चीज़ों का होता है, आटा, दूध, दही, घी, मक्खन, चीनी, कपड़े, जूते, चप्पल, बोतल, कंप्यूटर, लैपटॉप, पता नहीं कितनी चीज़ों का प्रोडक्शन होता है। तो what to produce का सवाल ही नहीं बनता है, सब चीज़ का प्रोडक्शन करना पड़ेगा। मेरे डियर, बेसिकली गुड्स को दो कैटेगरी में डिवाइड करा है, समझे। एक आपका कंज्यूमर गुड्स होता है और एक कैपिटल गुड्स होता है। एक कंज्यूमर गुड्स होता है।
एक होता है कंज्यूमर गुड्स, जैसे आप अपने सामने देख पा रहे हो, ये कंज्यूमर गुड्स वेजिटेबल्स हैं, फ्रूट्स हैं, और भी एक्स वाई जेड हैं। ये जो कपड़े हैं ये भी क्या है, ये भी जो है कंज्यूमर गुड्स होता है। कंज्यूमर गुड्स का मतलब ये नहीं जो कि सिर्फ आप खाते हैं, कंज्यूमर गुड्स वो है जिसका आप इस्तेमाल करते हैं, ठीक है, क्लियर है। और एक हमारे पास में ये कंज्यूमर गुड्स है, ठीक है जी। और एक हमारे पास में क्या होता है, ये तो कंज्यूमर गुड्स है जो आप देख रहे हो ना, वीट का प्रोडक्शन, ये क्या है, ये कंज्यूमर गुड्स है। लेकिन जो इसके ऊपर इस्तेमाल कर रहा है इसको काटने में, इसको हम क्या बोलेंगे, इसको हम बोलेंगे कैपिटल गुड्स। तो बेसिकली गुड्स को दो कैटेगरी में डिवाइड कर दिया है, कंज्यूमर गुड्स और एक कैपिटल गुड्स। तो आपको समझ में आया कैपिटल गुड्स किसे कहते हैं, ये आप देख रहे हैं ना, ये कैपिटल गुड्स है, ठीक है जी। ये क्या है आपका, ये आपका कैपिटल गुड्स है। और जो आप जिस चीज़ का प्रोडक्शन देख रहे हो, वीट का प्रोडक्शन, ये, ये आपका कंज्यूमर गुड्स हो। तो इस इकोनॉमी बेसिकली जो गुड्स का प्रोडक्शन करती है उसको दो पार्ट्स में डिवाइड कर दिया है। दो पार्ट कौन कौन से, एक कंज्यूमर गुड्स और दूसरा कैपिटल गुड्स। अब सबसे पहले आप इस बात को समझिएगा कि आपके पास में रिसोर्सेज तो लिमिटेड है, तो रिसोर्सेज लिमिटेड होने की वजह से अगर आप कंज्यूमर गुड्स का प्रोडक्शन ज़्यादा करते हैं तो कैपिटल गुड्स का प्रोडक्शन क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। अब ऑब्वियसली अगर आप सौ रुपये लेकर के मार्केट में पहुंचे, सब्जी ज़्यादा लेंगे तो फिर आपके पास में वेजिटेबल ज़्यादा लेंगे तो फ्रूट कम आएगा, और अगर आपने फ्रूट ज़्यादा लिए तो फिर आपकी सब्जियां कम हो जाएंगी, क्योंकि रिसोर्सेज हमारे पास में लिमिटेड है। तो आपके पास में रिसोर्सेज लिमिटेड होने की वजह से लैंड लेबर कैपिटल एंटरप्रेन्योर, अगर आप उन रिसोर्सेज को कंज्यूमर गुड्स पर इकोनॉमी लगाती है, देश अगर उसका कंज्यूमर गुड्स के प्रोडक्शन पे लगाती है, आप कहोगे सर सरकार कौन होती है तय करने वाली कि किस चीज़ का प्रोडक्शन होगा, ये तो लोग तय करते हैं ना, लोगों का जो मन है वो बनाएंगे। सर ऐसा थोड़ी है, आप हथियार थोड़ी बना सकते हो, आप हॉस्पिटल थोड़ी खोल सकते हो बिना गवर्नमेंट के परमिशन के। गवर्नमेंट को जिस चीज़ का प्रोडक्शन को बढ़ाना होगा वहाँ पर सरकार टैक्स में छूट देगी, कानूनी प्रतिबंध कम से कम करेगी, रजिस्ट्रेशन नहीं करवाएगी, फॉर्मेलिटीज को कम करेगी, ताकि लोग उसका प्रोडक्शन करें और वो उनका प्रोडक्शन बढ़ जाए। और जिसका प्रोडक्शन नहीं करवाना चाहिए वहाँ पर रजिस्ट्रेशन लगाएंगे, टैक्स रेट ज़्यादा हाई करेंगे और उसको करने से मना भी कर देंगे कुछ चीज़ कि हथियार कोई प्राइवेट कंपनी नहीं बना सकती। तो ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल हैं। तो सरकार को जिन चीज़ों का प्रोडक्शन करवाना होता है इकोनॉमी में उसको लेकर के इंकरेज करते हैं, और जिस चीज़ को प्रोडक्शन नहीं करवाना होता उसको लेकर के पाबंदियाँ लगाती हैं। तो बेसिकली गवर्नमेंट और हमारी इकोनॉमी ही डिसाइड करती है what to produce. तो यहाँ पर दो ऑप्शन है गवर्नमेंट के पास में एज अ इकोनॉमी को, इकोनॉमी में गुड्स एंड सर्विस का प्रोडक्शन करवाने का, कि आप कंज्यूमर गुड्स का प्रोडक्शन करवाएंगे या फिर आप कैपिटल गुड्स का आप, आप प्रोडक्शन करवाएंगे। ये जो फाइटर प्लेन जो वार रिलेटेड गुड्स है ना, ये भी हमारा कैपिटल गुड्स ही होता है। तो देखिएगा अगर आप कंज्यूमर गुड्स का प्रोडक्शन करते हैं तो कैपिटल गुड्स का प्रोडक्शन आपका कम हो जाएगा। और अगर आपने अपने resources land labour capital entrepreneur को कैपिटल गुड्स पे लगा दिया तो फिर आपका कंज्यूमर गुड्स का प्रोडक्शन कम होगा। तो आप लिमिटेड रिसोर्सेज से दोनों का प्रोडक्शन आप नहीं बढ़ा सकते हो, इस बात को आप समझ चुके हो। तो अगर आप इसका प्रोडक्शन अगर आप कम करेंगे तो इसका प्रोडक्शन फिर आपका बढ़ जाएगा। तो बेसिकली हम ऐसा नहीं कर सकते हैं कि इकोनॉमी में सिर्फ और सिर्फ कंज्यूमर गुड्स ही बने। आप बताइए सिर्फ कंज्यूमर गुड्स ही बनेगा और ये कैपिटल गुड्स जब नहीं बनेगा तो फसलों की कटाई कैसे होगी, ये बताइए ना। और भी मशीनों से जो इस्तेमाल करते हैं वो कैसे होगा? तो इकोनॉमी के अंदर दोनों ही गुड्स का प्रोडक्शन करती है बेसिकली गवर्नमेंट, दोनों गुड्स का प्रोडक्शन के लिए जो डिसीजन लेती है वो कंज्यूमर गुड्स का प्रोडक्शन करेगी और वो कैपिटल गुड्स का भी को भी प्रोड्यूस करेगी, उसका भी प्रोडक्शन करेगी। बस गवर्नमेंट, बस इकोनॉमी ये प्लान करती है कि किसकी कितनी क्वांटिटी का प्रोडक्शन होगा, कंज्यूमर गुड्स का ज्यादा करें या कैपिटल गुड्स का प्रोडक्शन ज्यादा करें, ये डिपेंड करता है कंट्री की सिचुएशंस पे। जैसे भारत जैसा देश जिसकी आबादी इतनी ज्यादा भी है और प्लस में ये हमारे भारत का तो स्थिति एक अलग बना हुआ है, लेकिन कुछ ऐसे देश जिसकी पॉपुलेशन कम है तो कंज्यूमर गुड्स का कम प्रोडक्शन करते हैं वो और अपने कैपिटल गुड्स का प्रोडक्शन ज्यादा करते हैं वो लोग। क्लियर है? वो देश जिसके आसपास दुश्मन देश हो, जैसे भारत हो गया, पाकिस्तान हो गया, चाइना हो गया, ये सब के सब जो हैं एक तरीके से आसपास जो है इस वो ज़मीन को ऑक्यूपाइड करने के इस चीज़ों के चक्कर में वो लगे रहते हैं। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे, अगर आप बात करें किस चीज़ की बात करें, अगर आप what to produce, तो प्रोडक्शन दोनों चीज़ों का होना है, बट किसकी कितनी क्वांटिटी का प्रोडक्शन होगा सवाल इसका है। तो भारत जैसा देश जहाँ पर कि चारों तरफ दुश्मन है, ऐसे देश में तो भैया कैपिटल गुड्स का प्रोडक्शन होना चाहिए, क्योंकि वॉर कभी भी हो सकता है, ऐसी सिचुएशन। क्लियर है? लेकिन भारत में आबादी भी ज़्यादा है तो भारत को बैलेंस करके चलना पड़ता है कि वो कंज्यूमर गुड्स का प्रोडक्शन ज़्यादा हो, कैपिटल गुड्स का भी प्रोडक्शन ज़्यादा हो। लेकिन पहले सिर्फ कंज्यूमर गुड्स का प्रोडक्शन हो रहा था, कैपिटल गुड्स के प्रोडक्शन के ऊपर बड़ा कम फोकस था। लेकिन अब कुछ सालों में देखा जा रहा है वॉर से रिलेटेड चीज़ों का प्रोडक्शन ज़्यादा किया जा रहा है। क्लियर है? और जो देश पीसफुल है जैसे न्यूजीलैंड, तो वहाँ पर कैपिटल गुड्स की जरूरत नहीं पड़ती है, वो सिर्फ कंज्यूमर गुड्स के प्रोडक्शन पे फोकस करते हैं। क्लियर है? समझे? तो बेसिकली ज़्यादा क्वांटिटी कंज्यूमर गुड्स का प्रोडक्शन वहाँ होगा जहाँ पे शांति है, और कैपिटल गुड्स का प्रोडक्शन वहाँ पे ज़्यादा होगा जहाँ पर जो है वॉर से रिलेटेड सिचुएशन बनी हुई है। इसी को हम क्या बोलते हैं, what to produce. तो चलिए पढ़ते हैं। This problem involve selection of goods and services to produce. Selection है भैया, किस चीज़ का प्रोडक्शन करें, and quantity to be produce, कितनी क्वांटिटी का करें production. For example production of more sugar is possible only by reducing the production of the other goods. अगर चीनी का उत्पादन ज़्यादा करते हो तो आपको कैपिटल गुड्स का प्रोडक्शन कम करना पड़ेगा। Production of more war goods is possible only when the reducing the production of the civil goods. Consumer goods को क्या कहते हैं, सिविल गुड्स कहते हैं। तो on the basis of the important of the various goods an economy has to decide which goods should be produced and in what quantity. This is the problem allocation of resources among the different goods. Clear है? रिसोर्सेज को अलग अलग गुड्स के प्रोडक्शन में कैसे हम उसको लगाएं, कैसे अलोकेट करें, तो ये हम CENTRAL PROBLEM में है ये what to produce. What possible commodity to be produced? There are the two type of commodity, consumer goods and capital goods, and how much to produce. After deciding the goods to be produced, economy has to decide the quantity of each commodity that is selected. It means it involves a decision regul-, uh, regarding the quantity to produce of consumer and capital goods, civil and war goods and so on. ठीक है, अब आप देखेंगे कि सेकंड जो CENTRAL PROBLEM है how to produce, कैसे प्रोडक्शन करें। तो basically how to produce, uh, how to produce में क्या होता है कि आप दो तरीके से कमोडिटी का प्रोडक्शन कर सकते हैं। कोई कमोडिटी है उसका कैसे आप प्रोडक्शन करोगे, सवाल ये है। तो उसका आप दो तरीके से प्रोडक्शन कर सकते हो। How to produce, कैसे प्रोडक्शन करें, दो आप पे ऑप्शन, या तो आप लेबर का इस्तेमाल करवा करके प्रोडक्शन करवा लीजिए, मशीन का कम से कम इस्तेमाल रहने दीजिए, ठीक है। जहां पर लेबर को आप ज़्यादा लगाएंगे, जैसे यहाँ पर देखिए आप चीज़ों का प्रोडक्शन करवा रहे हैं, आप लेबर का यूज़ कर रहे हैं, तो ऐसी टेक्नोलॉजी को हम बोलते हैं लेबर इंटेंसिव टेक्नोलॉजी, ठीक है, जहां पर लेबर का यूज़ होता है, लेबर इंटेंसिव टेक्नोलॉजी। और जहां पर आप मशीनों से प्रोडक्शन करवाते हैं, टेक्नोलॉजी अगर आपने मशीनों से प्रोडक्शन करवा रहे हो तो इसको कहते हैं कैपिटल, कैपिटल इंटेंसिव टेक्नोलॉजी। तो how to produce, कैसे प्रोडक्शन करें, मतलब किस टेक्नोलॉजी से प्रोडक्शन करें, मतलब ये जो प्रॉब्लम है ये टेक्नोलॉजी के चॉइस से रिलेटेड प्रॉब्लम है। और there are two types of technology, first of all labour intensive technology and second one capital intensive technology. Labour intensive technology में लेबर को यूज हम ज़्यादा करते हैं और कैपिटल का यूज कम करते हैं, और कैपिटल इंटेंसिव टेक्नोलॉजी में हम कैपिटल का यूज ज़्यादा करते हैं और लेबर का यूज हम कम करते हैं। क्लियर है? तो यहाँ पर आपके पास में ये दो टाइप्स के आपके पास में क्या हो गई, आपके पास में टेक्नोलॉजी आ गई है। अब आप कहोगे सर हमें मशीन से इस्तेमाल करना चाहिए, जी ऐसा जरूरी बिल्कुल भी नहीं है। देखिएगा हमें उस रिसोर्सेज को अडॉप्ट करना चाहिए प्रोडक्शन में जिससे कि जो एफिशिएंट हो। अब आप कहोगे सर ये एफिशिएंट रिसोर्सेज क्या होता है? एफिशिएंट रिसोर्सेज वो रिसोर्सेज माना जाएगा जिससे आपका कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन कम से कम आए, लागत कम से कम आए, कॉस्ट कम से कम आए और आपका जो है उत्पादन ज़्यादा से ज़्यादा आपका हो पाए। तो जो आपके रिसोर्सेज को बेटर यूटिलाइज कर पाए, वेस्टेज कम से कम कर पाए, वो आपको ज़्यादा प्रोडक्शन करके दे देगा। एग्जाम्पल के लिए जैसे गन्ना है, उससे आपको जो है चीनी बनाना है, तो एक तो हाथ से घुमा घुमा करके पीसो, उससे क्या होगा, उससे आपके रिसोर्सेज का वेस्टेज होगा, उस उस तरीके से उतनी मात्रा में आप रस नहीं निकाल पाओगे। वही मशीन में डाल दोगे तो उतनी मात्रा, उतनी गन्ने की मात्रा में ज़्यादा आप चीनी बना पाओगे। कि हमारे पास तो रिसोर्सेज पहले लिमिटेड है, तो हमें अपने रिसोर्सेज को बेटर यूटिलाइज करना चाहिए, कम से कम इसका वेस्टेज करना चाहिए। तो एफिशिएंट टेक्नोलॉजी वही है जो आपका कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन क्या करे, कम से कम करे और आउटपुट लेवल ज़्यादा से ज़्यादा दे, उसको हम बोलते हैं एफिशिएंट टेक्नोलॉजी। आप कहोगे सर इस हिसाब से तो हमारे पास में कैपिटल इंटेंसिव टेक्नोलॉजी है। जी ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अब जैसे मान लीजिए अमेरिका, मान लीजिए ऑस्ट्रेलिया, यहाँ पर लेबर बहुत कम है, काम करने आए लोगों की संख्या बहुत कम है। यहाँ पर एक लेबर को हायर करेंगे तो मान लीजिए एग्जाम्पल के लिए उसको पचास हज़ार रुपये देना पड़ेगा, वही काम मशीन से करवा लेंगे तो उसको चालीस हज़ार रुपये देना पड़ेगा। तो वहाँ पर उनके लिए रिसोर्सेज को बेटर यूटिलाइज करना है, कैपिटल को अच्छे से इस्तेमाल करना है, तो वो क्या करेंगे, वो लेबर का इस्तेमाल नहीं करेंगे। लेबर उनका पचास हज़ार पड़ता है और मशीन उनका चालीस हज़ार पड़ता है, वो तो वो मशीन से प्रोडक्शन करवाएंगे। तो रिसोर्सेज को हमें वेस्ट नहीं करना है, रिसोर्सेज को हमें बेटर यूटिलाइज करना है, कम से कम कॉस्ट आए। इसलिए वहाँ पर तो भैया आपका जो है कैपिटल इंटेंसिव टेक्नोलॉजी ज़्यादा बेटर है। भारत की बात करूँ, मशीन तो आपको चालीस हज़ार में प्रोडक्शन करके दे रहा है, लेकिन लेबर आपको पंद्रह हज़ार में प्रोडक्शन करके दे रहा है भारत में। तो भारत में तो बेस्ट टेक्निक कौन सी होगी, लेबर इंटेंसिव टेक्नोलॉजी हो गई है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर आपका कॉस्ट प्रोडक्शन कम से कम आएगा। उतने उस आप चालीस हज़ार रुपये में आप दो तीन लेबर लगा दोगे, तो अब यहाँ पर जो मशीन प्रोडक्शन कर पा रहा है लेबर उससे ज़्यादा भी आउटपुट करके दे देगा और आपके पास से कॉस्ट भी कम से कम आ रहा है। तो यहाँ पर तो भैया आपके पास में लेबर इंटेंसिव टेक्नोलॉजी को आपको यूज़ करना चाहिए। ये बात आपको समझ में आपको आई या नहीं आई? क्लियर है? तो ऐसा नहीं है कि कौन सा ये टेक्नोलॉजी बेस्ट है और ये खराब है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ये कंट्री के सिचुएशन पे डिपेंड करता है, ठीक है। तो बेसिकली how to produce, ये किससे रिलेटेड है? This problem is refer to selection of technique, समझे किससे रिलेटेड है? इन कैपिटल, आप क्या कह रहे हैं, labour intensive technique more labour and less capital, and capital intensive technique there is the more capital and less labour. For example textiles can be produce either with a lot of labour and little of capital, with less of labour and more of capital, ठीक है। Resources are not equally efficient in production of the all products. भैया सारे रिसोर्सेज इक्वली एफिशिएंट नहीं होते हैं। अब मैं पढ़ाने में एफिशिएंट हूँ, मुझसे अगर मजदूरी करवाई जाए तो शायद मैं वहां पर इतना एफिशिएंट उस मजदूर के बराबर एफिशिएंट नहीं होऊंगा। तो सारे रिसोर्सेज इक्वली एफिशिएंट नहीं होते। When resources are transfer from the production of one goods to another goods, productivity decrease. Clear है? अभी जितना प्रोडक्टिविटी मैं यहाँ पर कर सकता हूँ, आपको पढ़ाने में समझा सकता हूँ, अगर मुझे मजदूरी में लगा दिया जाए तो मेरी प्रोडक्टिविटी क्या हो जाएगी, डिक्रीज हो जाएगी, क्योंकि मैं इक्वली एफिशिएंट नहीं हूँ। इसलिए अगर आप देखेंगे रिसोर्सेज, लैंड भी इक्वली एफिशिएंट नहीं है। अगर आप राजस्थान की तरफ चले जाएं तो वहां पर पानी की कमी है, तो वहां पर गेहूं का उत्पादन ज्यादा होता है।
और गेहूं का उत्पादन वहाँ पर वो कर सकते हैं अपने, क्योंकि वहाँ पे वाटर जो है वो ड्राई लैंड है, पानी कमी है, तो वहाँ पर अगर खाने की बात करें तो वहाँ गेहूं का उत्पादन ज़्यादा हो सकता है। इसलिए राजस्थान हरियाणा के लोग ज़्यादातर आपको रोटी खाते हुए नजर आएंगे, वो रोटी ही खाएंगे सुबह शाम, वो राइस नहीं खाते हैं। ऐसा नहीं राइस में उनको टेस्ट नहीं आता है, कि उनको पीछे से आदत पड़ी हुई है ये, क्योंकि वहाँ पर जो इसका प्रोडक्शन कम होता है चावल का। और बिहार और आप झारखंड के साइड चले जाइए, यहाँ पे पानी की कोई कमी नहीं है, प्रचुर मात्रा में पानी उपलब्ध है। तो यहाँ पर जो है धान की खेती हो सकती है, यहाँ पर चावल की उपजाऊ हो सकती है। तो यहाँ के जो है लोग क्या करते हैं, वहाँ के लोगों को चावल ज़्यादा कंज्यूम करते हैं, उनके पास तो अपॉर्चुनिटी है। तो मेरे कहने का मतलब है लैंड भी इक्वली एफिशिएंट नहीं है। आप जाके राजस्थान में आप चावल लगाने की कोशिश करो, वो वहाँ पर प्रोडक्शन होगा नहीं, या तो होगा तो बहुत कम होगा। क्लियर है जी, समझे? क्लियर है ना? तो राइस खाने के लिए आपके पास में चावल खाने के लिए जरूरी है कि आप एक ऐसे राज्य से हो जहां पर कि पानी की प्रचुर मात्रा हो, मतलब कि अमीर होने चाहिए, समझे? हाँ जी, देखिएगा, हुम टू प्रोड्यूस, किसके लिए प्रोडक्शन किया जाए। अब भैया इकोनॉमी में सरकार ये सोचेगी चलो what to produce, how to produce. अब किसके लिए प्रोडक्शन हो? अमीर वर्ग के लिए प्रोडक्शन होगा तो हाई क्वालिटी की चीज हाई कॉस्ट पर तैयार होंगी, अभी हाई प्राइस होगा, गरीब को तो उसमें पार्टिसिपेशन कर ही नहीं पाएंगे। तो ऐसा प्रोडक्शन होना चाहिए, उनके लिए प्रोडक्शन होना चाहिए जो गरीब लोग भी इसमें भागीदारी बन सकें। तो बेसिकली ये चीज़ तो किस पर रिलेटेड हो जाएगा, ये तो सरकार नहीं बांट देगी ना चीज़ को। फैक्ट्री में सरकार जाएगी, मोदी जी आएंगे फैक्ट्री में, बोलेंगे इधर आओ, ये लो ये आपका है, ऐसा थोड़ी होगा। ये डिपेंड करता है इनकम के डिस्ट्रीब्यूशन पे कि जिसको ज़्यादा पैसा मिला है, ज़्यादा तनख्वाह है, ज़्यादा आय है, उसका गुड्स एंड सर्विसेज में ज़्यादा उसका शेयर रहेगा, और जिसकी आमदनी कम है उसका गुड्स एंड सर्विस जो है उसमें कम से कम शेयरिंग रहेगी। तो इनकम का डिस्ट्रीब्यूशन पे डिपेंड करता है होम टू प्रोड्यूस। अब इनकम का डिस्ट्रीब्यूशन दो टाइप का होता है, दो तरीके से आय का जो है वितरण होता है। एक इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम, ये क्या होता है, इसमें जो है इनकम में gap, equal distribution of income का मतलब ये नहीं होता है कि सबको बराबर सैलरी आप दे दो, डॉक्टर को भी वही सैलरी, नर्स को भी सैलरी, इसका मतलब ये नहीं है। मतलब गैप तो रहेगा बट एक रीजनेबल गैप रहेगा। डॉक्टर अगर एक लाख रुपए ले रहा है तो नर्स भी साठ हजार रुपये ले जाए, सत्तर हजार ले जाए, ये गैप होना चाहिए। इसको बोलते हैं इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम, जो कि सरकारी क्षेत्र में सरकारी नौकरियों में देखने को मिलता है। ठीक है जी, क्लियर है। और एक बात और, गवर्नमेंट जॉब के सेक्टर की अगर मैं बात कर ही रहा हूं तो क्या सरकारी नौकरी के बारे में आप में से कितने स्टूडेंट ऐसे हैं जो गवर्नमेंट जॉब की प्रिपरेशन कर रहे हैं?
गवर्नमेंट जॉब में बहत्तर हज़ार सरकारी नौकरियों की वैकेंसी आई है। अगर छः महीने ढंग से अगर आप पढ़ाई कर लोगे, छः से छः से सात महीने ढंग से अगर आप जो है पढ़ाई अगर आप सही से ढंग से अगर आप कर लें तो सरकारी नौकरी दूर नहीं है, आप आसानी सरकारी। लेकिन उसके बारे में आपको पहले थोड़ा सा समझना होगा। अगर मैं गवर्नमेंट जॉब की बात करूं, अगर आप यहाँ पर देखते हैं, ये देखिए, ये मेरा बैच होता है ऑफलाइन, देख रहे हैं आप, ये स्टूडेंट ऑफलाइन बैच होता है गवर्नमेंट जॉब का, मतलब कि इतनी बड़े जो है क्राउड जो कि गवर्नमेंट जॉब के अंदर है। एसएससी हो चाहे बैंक हो, सबके अंदर वैकेंसी आती रहती है। और अभी जिनकी हाइट वगैरह अच्छी है, आप हैरान हो जाओगे एक बात से कि अभी देखने को मिला है क्या, लास्ट ईयर मैं बताता हूँ आपको, दिल्ली पुलिस बीपी की अगर मैं बात करूँ, गर्ल्स की 45 मार्क्स के आसपास में आउट ऑफ 100 में कट ऑफ गई थी। फिजिकल बच्चे नहीं निकाल पाए बस बच्चे, और 45 बस 45 नंबर, और इसकी सैलरी 42,000 के नियर बाय है। एक छोटे से पद की बात कर रहा हूँ मैं, कांस्टेबल की। और अभी हेड कांस्टेबल के एग्जाम चल रहे हैं, जिसकी तनख्वाह ज़्यादा ज़्यादा कितनी होगी, अड़तालीस हज़ार रुपये, चालीस हज़ार रुपये, यही रहती है। एक असिस्टेंट ऑफ सब इंस्पेक्टर पचास बावन के आसपास होती है, और सब इंस्पेक्टर जो कि अभी पेपर दिसंबर में है उसका, उसकी तनख्वाह जो है साठ के आसपास होगी। तो सरकारी नौकरी में आप देखो जो सैलरीज में गैप है, कांस्टेबल है, हेड कांस्टेबल है, असिस्टेंट ऑफ सब इंस्पेक्टर है और सब इंस्पेक्टर है। अगर आप सरकारी नौकरी में देखोगे तो गैप तो है सैलरी में, पर एक रीजनेबल गैप है। इसी को हम क्या बोलते हैं, इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इनकम। ठीक है, क्लियर है। लेकिन प्राइवेट सेक्टर में अगर जाओगे तो चार्टर्ड अकाउंटेंट एक लाख रुपए है, तो फिर आपका जो है अकाउंटेंट पंद्रह हजार रुपए है। ये जो इतना बड़ा गैप है ना, इसको हम अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन कहते हैं। और जब इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन होता है ना इनकम में, तो यहाँ पर कांस्टेबल भी गुड्स एंड सर्विसेज को बाय कर सकता है, हेड कांस्टेबल भी ले सकता है, सबका पार्टिसिपेशन रहता है। ठीक है, तो बेसिकली होम टू प्रोड्यूस, ये किससे रिलेटेड प्रॉब्लम है, ये किससे रिलेटेड प्रॉब्लम है, एमपी में पढ़ा था, किस चीज का पढ़ा सेंटर। अभी मैं आपको बता रहा हूं कि एक चीज की आप प्रिपरेशन आराम से कर लें। देखिए प्रिपरेशन कैसे करें, आपके पास में सब्जेक्ट्स होते हैं मैथ्स, रीजनिंग, इंग्लिश और जीए के। आप कोई भी सरकारी नौकरी ले लो, सबका सिलेबस सेम रहता है।
बस जो थोड़े से निम्न पद के हैं, छोटे पद के, उसमें से इसमें से आसान सवाल होंगे, जो थोड़े अच्छे पोस्ट के हैं, बड़े पोस्ट के, इनमें से क्वेश्चन मुश्किल होंगे। लेकिन चैप्टर वही रहेंगे, किताब एक ही रहेगी। ऐसा नहीं कि कांस्टेबल के लिए अलग तैयारी, एसआई के लिए अलग तैयारी, इनकम टैक्स इंस्पेक्टर के लिए अलग तैयारी, बैंक पीओ के लिए आपको बैंक पीओ थोड़ा सा अलग हो जाएगा, आपको पोस्ट ऑफिस के लिए अलग तैयारी, आपको हाई कोर्ट के लिए आपको अलग तैयारी, क्लर्क के लिए अलग तैयारी, ऐसा नहीं है। अकाउंटेंट असिस्टेंट के लिए अलग तैयारी, अकाउंटेंट ऑडिटर ऑफिसर के लिए अलग। सरकारी नौकरी में क्यों नहीं है जॉब अकाउंटेंट की, दुनिया भर की जॉब है। नहीं, आपको बस एक ही सिलेबस होता है। तो डियर आप बस क्या करो, छह महीने इसको दो, उसके बाद आप सिक्स मंथ इसको दो, वन बाय वन करके पढ़ो। वन ईयर हुआ और साथ साथ जीके लेके चलो। वन ईयर के अंदर अपने प्रिपरेशन को मजबूत कर लो, अगले साल से सारे पेपर लाइंस निकलेंगे और कम से कम तनख्वाह कांस्टेबल की बयालीस हज़ार रुपये इसमें, ठीक है। तो खैर कभी भी आप इस प्लान जरूर करना, अगर कुछ नहीं कर रहे हो तो सही टाइम है, ग्रेजुएशन के बाद तो आपको टाइम मिलेगा नहीं कि आपको हैंग हो गया है। तो आपको समझ में आ गया जी होम टू प्रोड्यूस किससे रिलेटेड है, होम टू प्रोड्यूस, ये चीज़ें क्लियर हो गई है। और एक चीज़ और मैं आपको बताना चाहूँगा, कल से मेरी क्लास गवर्नमेंट जॉब, सभी बच्चे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, शिक्षा धाम गवर्नमेंट जॉब। कल से रेगुलर मैथ्स की क्लासेस बिल्कुल फ्री जा रही है, ठीक है ना, यूट्यूब पे चैप्टर वाइज सीक्वेंस में प्लेलिस्ट पे, ठीक है जी। तो होम टू प्रोड्यूस आपको समझ में आ गया। थोड़ा सा हाँ देखिए जरा, there are this problem is question how to distribute the product among the various section of the society. दो सेक्शन होता है, rich and poor. National product is the total output generated by the firm ability. Ability और capacity, the purchasing power of a people depends on their income. More income means more capacity to buy. The total output flow to the household in the form of income. Clear है? Their wages, rent, profit and interest. तो सब कुछ आपका एज इट इज वही है। क्लियर है? तो आज मैंने आपको एक तरीके से इंट्रोड्यूस करवाया। आप कह रहे हैं सर यूट्यूब चैनल का नाम शिक्षा धाम गवर्नमेंट जॉब, ठीक है जी, Shiksha Dham government job YouTube channel का नाम है। कल से रेगुलर क्लासेस वन से आपके साथ में वीडियो आनी शुरू हो जाएंगे, ठीक है। मैथ्स क्लास वीडियो को चलो एक टाइम दे दूंगा मैं डेली। आप बताइए कितने बजे क्लास रखें? रात को रखें नौ बजे? रात को रखते हैं डेली नौ बजे, है ना, फ्री हो, फ्री टाइम रहता है सबके पास में।
मैथ्स क्लास रात को नौ बजे, Monday to Thursday, Friday Saturday में चलाऊंगा रीजनिंग की क्लास, ठीक है। और लाइव मैं आऊंगा सुबह आठ बजे, दोनों टाइम पे क्लास होगी, दो घंटे डेली क्लास चलाऊंगा आपकी, ठीक है। अब मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you, thank you so much. किसी को डाउट है, कोई क्वारी है तो पूछेगा। आज सिर्फ पिछला हुआ है, अब आगे का नया टॉपिक आपको नेक्स्ट क्लास से स्टार्ट होगा। Thank you ji, thank you so much.